Hi guys, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको Kia Sonet HTK+ की हेडलाइट्स के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दूंगा। कुछ यूज़र को हेडलाइट चलाने में गाड़ी की, जिन्होंने नई गाड़ी बेसिकली ली होती है, प्रॉब्लम आती है। तो कुछ यूज़र ने मुझे रिक्वेस्ट भी की थी कि आप इसका थोड़ा सा रिव्यू कर दीजिए ताकि उनको थोड़ा ईजी हो चलाने के लिए। तो मैं थोड़ा सा हेडलाइट के बारे में बता देता हूँ। तो कृपया करके पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि जो भी आपको इन्फॉर्मेशन है वीडियो के रिगार्डिंग मिल सके। तो गाइस let's start. तो गाइस सबसे पहले मैं अपनी गाड़ी को स्टार्ट कर देता हूँ। तो ये अभी सिस्टम चेक हो रहा है गाड़ी का, तो मैं गाड़ी ऑन कर देता हूँ। ये गाड़ी मैंने ऑन कर दी है। तो थोड़ा सा आपको फोकस से दिखाता हूँ लाइट के लिए। अभी लाइट्स मैंने ऑफ कर रखी है, आप देख रहे होंगे कि आपको अंधेरा दिख रहा होगा, तो अभी लाइट्स ऑफ कर रखी है। तो ये जो लीवर होता है स्टीयरिंग के राइट हैंड साइड वाला, ये ये वाला जो लीवर है, ये आपकी लाइट्स हेडलाइट्स के लिए है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, लाइट्स को आप, मैं कैमरे का फोकस सामने कर देता हूँ ताकि आप देख सको। लाइट्स को ऑन करूँगा, और ऑन कैसे करूँगा, इसको ऊपर एक दो तीन बार ऊपर ले जाके इसको मैंने ऑन कर दिया। आप देखिए गाड़ी की लाइट्स जो है वो ऑन हो चुकी है, ठीक है। तो अब क्या है कि अब इस इसमें आप देख सकोगे कि ये आपको ग्रीन सिग्नल दिख रहा है। इसका मतलब ये होता है कि गाड़ी की लाइट्स ऑन है, ठीक है। तो आप देख रहे हैं गाड़ी की लाइट्स ऑन है। अब अकेली लाइट्स ऑन है, अभी मैंने फॉग लैंप्स ऑन नहीं किए हैं। वो मुझे कैसे पता चला कि इस ग्रीन बटन के साथ एक और ग्रीन सा एरो आ जाएगा, तो अगर वो आता है तो हमारे फॉग लैंप्स भी ऑन है। तो मैं अभी आपको करके दिखाता हूँ, ये देखिएगा, ये देखो, ये हमारे फॉग लैंप्स ऑन हो गए और आप देखेंगे कि गाड़ी की लाइट जो है ये बढ़ गई है। मैं अभी बंद कर देता हूँ फॉग लैंप्स, ये ऑफ कर दिए, देखो लाइट कम हो गई, और इसको मैं ऑन कर देता हूँ और आप देखिए लाइट ज़्यादा हो गई, ठीक है। तो इंडिकेशन इसकी ये होती है, ठीक है। अभी जो है वो हमारी जो लाइट लाइट है वो लो बीम पे चलती है। वो मुझे कैसे पता चला कि क्योंकि यहाँ पे ना एक ब्लू कलर का एरो आ जाएगा अगर मैं इसको हाई बीम पे करूँगा, ठीक है। तो अगर आप ये देखेंगे, मैं इसको पहले मैं एक आपको डिप्पर मार के दिखाता हूँ। डिप डिप्पर कहाँ से मारते हैं, डिप्पर मारते हैं यहाँ से। इसको मैं ऊपर प्रेस करूँगा, ये डिप्पर बजा, ठीक है। ये देखिए टेम्पर, जितनी देर मैं इसको पकड़ के रखूँगा उतनी देर ये लाइट जगेगी ब्लू वाली, और उतनी देर आपको जो है हाई बीम पे आप देखोगे लाइट जो है दिख रही है। जिस जैसे ही मैं इसको रिलीज़ कर दूंगा, ऐस इसको मैं अपनी जगह पे आने दूंगा तो आप देखोगे ये लाइट बंद हो गई, तो ये लाइट भी कम हो गई। मैं एक बार फिर से आपको करके देता हूँ। ये देखिए, मैंने डिप्पर प्रेस किया और रिलीज़ कर दिया, प्रेस किया, रिलीज़ कर दिया। तो आपको हाई और बीम, लो बीम में लाइट जो है वो रिफ्लेक्ट होती है, तो इसलिए हमें जो है डिप्पर ऐसे दिखता है, क्योंकि जब हम प्रेस करते हैं तो हाई बीम चलती है, जब हम रिलीज़ कर देते हैं तो लो बीम चलती है। तो ये थे डिप्पर के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन। गाइस, बाकी फॉग लैम्प जो आपको मैंने बताया था पहले, आपको ऑपरेट उसको वहाँ से यहाँ से करना है। इसको क्लिक करोगे तो ये बंद हो जाएगा एक बार, एक बार फिर से करोगे तो ये ऑन हो जाएगा। आप जो इंडिकेशन है उसके थ्रू आपको पता चल जाएगा। ये मैंने बंद कर दिया और ये मैंने ऑन कर दिया। ये वाला बटन है, ये एक बार प्रेस करोगे अगर ऑन है तो ऑफ हो जाएगा, ऑफ है तो ऑन हो जाएगा। तो इसके लिए ये होता है। ये देखिए, मैं लाइट्स के थ्रू भी दिखाता हूँ आपको। ये ऑफ हो गया और ये ऑन हो गया। ये है फॉग लैम्प जो हम ऑन करते हैं या ऑन करते हैं। एक्चुअली फॉग लैम्प का क्या होता है कि हमें जो विजिबिलिटी है वो काफ़ी अच्छी मिल जाती है। तो मैं तो देखो जी गाइस ऑन करके रखता हूँ जब भी गाड़ी चलाता हूँ, क्योंकि रोड पे रात को जो टाइम होता है गाड़ी चलाने का वो टाइम तो मस्त होता है, लेकिन डेंजरस भी थोड़ा सा होता है। तो मैं इसके साथ कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता हूँ। तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा आप लोगों से भी कि प्लीज़ लाइट्स के साथ कभी कॉम्प्रोमाइज़ मत कीजिए एंड फॉग लैम्प ऑन करके चलिए, चाहे फॉग है या नहीं है। एक मेरा छोटा सा सजेशन है, बाकी जैसे आपको अच्छा लगे। गाइस अब क्या होता है कि अभी हमें लंबे टूर पे जाना है, किसी लॉन्ग ड्राइव पे जाना है, तो हमें क्या है हाई बीम पे गाड़ी चलानी होती है कभी-कभी। तो वैसे रिकमेंडेड तो यही होता है कि लो बीम पे चलाए, क्योंकि आगे वाले को दिक्कत नहीं होती है, जो आगे से गाड़ी आ रही होती है उसको प्रॉब्लम नहीं होती है। हाई बीम पे रखेंगे तो उसको थोड़ी विजिबिलिटी की दिक्कत होगी। तो लेकिन अगर कुछ केसों में ज़रूरत पड़ जाए कि आपको हाई बीम पे गाड़ी रखनी है, तो आपने क्या करना है, इस जो राइट साइड का लीवर है इसको आपको नीचे को प्रेस कर देना है, बस छोड़ देना है। और आप देखिए ब्लू वाली जो लाइट है वो वहाँ पे स्टेबल हो गई है। पहले हमने डिप्पर चलाया था तो हम जब उसको ऊपर लेके जाते थे वो स्टेबल होती, जब छोड़ते थे तो वो अपनी अपनी जगह पे जाके बंद हो जाती थी। अब हमने इसको हाई बीम पे कर दिया, अब ये हाई बीम पे चलेगी। तो अगर मैं इसको एक बार लो बीम पे करता हूँ, ठीक है, अब लो, अब मैं उसको हाई बीम पे करके देता हूँ आपको। ये देखिए, ये देखो हाई बीम पे, और लो बीम कैसे करनी है, हाई से लो, इसको ऊपर को प्रेस कर देना बस, और लो बीम हो जाएगी। नीचे को प्रेस करेंगे हाई बीम, ऊपर को प्रेस करेंगे लो बीम। ये देखिए नीचे को प्रेस किया हाई बीम, ऊपर को प्रेस किया लो बीम। तो ये ऐसी इसकी लाइट्स चल रही हैं। गाइस स्टीयरिंग के राइट हैंड साइड पे हमारे पास एक ये ऑप्शन होती है, जिस आप देख रहे होंगे एक इंडिकेटर सा बना, लाइट का इंडिकेटर है। ये बेसिकली लो बीम इंडिकेटर है, लो बीम इंडिकेटर लाइट है बेसिकली ये। इसमें आप देखेंगे आपको ना एक राउंड सी शेप में मिलेगा जिसको आप ऊपर नीचे कर सकते हैं।
ज़ीरो, वन, टू और थ्री, ठीक है। इसको आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो ये बेसिकली क्या होता है कि अभी ज़ीरो पे है, मैं आपको डिफरेंस दिखाता हूँ एग्जैक्ट ये है क्या है। देखिए अभी है ज़ीरो पे, ठीक है। मैं आपको फ्रंट से दिखाता हूँ इसका क्या एग्जैक्टली क्या हो रहा है। ज़ीरो पे लाइट आपको ऐसी दिख रही है, लो बीम पे है अभी लाइट, ठीक है, तो ऐसी दिख रही है और ये लो बीम पे ही काम करेगा, ये हाई बीम पे काम नहीं करेगा, ठीक है। अगर मैं वन पे आता हूँ, आप देखिए लाइट थोड़ी नीचे आ गई, ठीक है। अब मैं टू पे आता हूँ तो लाइट और नीचे आ गई, और अगर मैं थ्री पे करता हूँ तो लाइट और नीचे आ गई। तो आपको पता चल गया होगा ये बेसिकली प्रोजेक्शन देता है हमारी लाइट को। तो हम इसको, जैसे मैं अभी थ्री पे हूँ, अब थ्री से मैं टू पे करता हूँ इसको, अब देखिए लाइट ऊपर आ गई। टू से मैं वन पे करता हूँ, लाइट और ऊपर आ गई। वन से ज़ीरो पे करूँगा, लाइट और ऊपर आ गई। ये बेसिकली प्रोजेक्शन देता है हमें। तो एज़ पर योर कन्वीनियंस और जैसे भी आपको सही लगे तो आप इसको एडजस्ट करके अपनी गाड़ी तो वैसे ड्राइव कीजिएगा। और मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, रात के टाइम गाड़ी चलाते हुए कृपया कोई भी रिस्क मत लीजिएगा, क्योंकि अपनी सेफ्टी हमारी अपने हाथ में ही होती है। मैं आपको गाड़ी का बाहर से भी दिखाता हूँ कि एक्चुअली कैसे दिख रही है। अभी जो मैंने किया हुआ है वो मैंने लो बीम पे ज़ीरो पे किया हुआ है। ज़ीरो का मतलब जो है लाइट वो जो है सबसे ऊपर रहेगी, ठीक है। तो मैं आपको बाहर का दिखाता हूँ।
ये देखिए गाइस, जो गाड़ी की फॉग लाइट्स और जो हेडलाइट्स है ये लो बीम पे है अभी। तो ऐसे ही फ्रंट से आपको जो है वो लाइट्स दिखेगी। मैं आपको हाई बीम करके भी दिखाता हूँ। ये देखिए, शायद विजिबिलिटी में आपको नहीं पता इतना लगेगा कि हाई है कि लो है, लेकिन जो आपको मैंने सामने दिखाया था वॉल पे, मैं दोबारा से दिखाता हूँ हाई और लो वहाँ पे करके, ता, ताकि आपको एक बार अच्छी तरह से उसका पता चल जाए।
गाइस एस अभी जैसे हमारी गाड़ी जो है वो हाई बीम पे है, अगर मैं इसको लो बीम पे करूँगा तो आप देखिए ये लाइट कम हो गई, हाई पे करूँगा ये लाइट ज़्यादा हो गई। इसकी विजिबिलिटी गाड़ी की देखिए हेडलाइट्स की बहुत अच्छी है रात के समय। तो I must say कि किया वालों ने ये बहुत अच्छा फीचर दिया हुआ है। I hope guys कि जो मैं आपको बताना चाहता था तो आप उसको समझ पाए हैं। तो बाकी अगर कुछ और चीज़ के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो कृपया मुझे बताइए, मैं ट्राई करूँगा कि आपको अच्छी तरह से उस चीज़ की इन्फॉर्मेशन दूँ ताकि आप अपनी सोनेट के साथ प्रॉपर आप फंक्शनैलिटी चला के उसको यूज़ कर सकें। सो गाइस इतना ही इस वीडियो में। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपका एक सब्सक्रिप्शन और आपका एक लाइक हमें बहुत हौसला देता है, बहुत मोटिवेट करता है। तो कृपया उस मोटिवेशन को बरकरार रखें और हमारा भी हौसला बढ़ाएं। Thank you.